Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question 17, evaluate square root of 50,625 and hence find the value of square root of 506.25 plus square root of 5.0625। मतलब कि इसका निकालने के बाद आप इन दोनों का सम निकालना है। मतलब कि देखिए यहाँ पर डेसिमल नहीं लगाया है, ये बिल्कुल ही एक इंटीजर है, क्योंकि यहाँ पर डेसिमल लगा दिया है, मतलब डेसिमल नंबर यहाँ पर है, और ये डेसिमल यहाँ पर डेसिमल सेकंड प्लेस पर लगाया है और यहाँ पर डेसिमल फोर्थ प्लेस पर। देखिए 1 2 3 4, ओके। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसका निकाल लेंगे हम स्क्वायर रूट, उसके बाद हम निकालने के बाद यहाँ पर बताएंगे आपको कि कैसे इनका निकाला जाता है डायरेक्टली। मतलब जरूरी नहीं कि इनका अलग अलग इनका भी निकाला जाए, केवल इसको निकाल लीजिए, इन दोनों का आसानी से निकल जाएगा। चलिए पहले इसको निकालते हैं, उसके बाद हम कर लेंगे इवेल्युएट। तो पहले बोला भी है कि evaluate this much and hence find the value of this much. तो पहले इसको करना है, तो we have, so we have, हमारे पास है ये नंबर 50625, हम इसे पेयर बना देंगे, यहाँ पर बन गया, ये बन गया और ये हो गया। तो 5 में ले जाएंगे तो 2 से जाएगा, 2 2 जा 4, 1 बचा एंड 0 6 यहाँ पे उतार लेंगे, ऐड कर लेंगे, मिलेगा 4, 4 2 जा 8 होता है तो 2 से चला जाना चाहिए, तो बिल्कुल 2 से चला जाएगा। तो पहली बार 2 से गया था, फिर दूसरी बार भी 2 से जा रहा है, 2 2 जा 4, 2 4 जा 8, माइनस करेंगे मिलेगा आपको 6 4 2 हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा 2, 22 मिल जाएगा और ये 25 हम उतार लेंगे। अब यहाँ पर ऐड कर लेते हैं तो मिलेगा आपको 4 एंड 4। अब यहाँ पर 4 का डबल पढ़िए, देखिए 22 कितने बार आ रहा है, तो 4 5 या 20 होता है और 5 से चला जाना चाहिए, बिल्कुल 5 से जाएगा। तो दूसरी बार 2 से गया था और तीसरी बार भी, तीसरी बार 5 से जा रहा है। अब यहाँ पर 5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5 5 या 25 का 5, 2 कैरी ओवर, 5 4 या 20, 20 and 2 22, 2 carry over and 5 4 या 20 एंड 22, कैंसिल आउट हो गया। तो 225 आ रहा है इसका स्क्वायर रूट। ओके, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि so square root of 50,625 is equal to 225। Okay, अब यहाँ पर समझना है, देखिए 50,625 का जो स्क्वायर रूट है वो है 225। अब यदि हम इसके 2 प्लेस पर डेसिमल लगा दें, 2 प्लेस पर, इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं, मतलब यदि हम अब इसका निकालें तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि इट इम्प्लाइज, जब इसका पता है कि इतना हो गया 225, तो हम निकाल सकते हैं इट इम्प्लाइज फिफ्टी पॉइंट, सॉरी पहले हम निकालते हैं इसका फिफ्टी, फाइव हंड्रेड, फिफ्टी थाउजेंड, मतलब five hundred six point two five इसका निकाल लेते हैं। तो इसका यदि निकालेंगे तो ध्यान दीजिएगा दो प्लेस पर लगा हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, इसको आप कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं यदि ऊपर और नीचे, मतलब इसका डिनोमिनेटर यदि मान लें हम वन, तो यदि न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में यदि हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर से डेसिमल खत्म हो जाएगा, है कि नहीं, और ये मिल जाएगा आपको five hundred six two five upon hundred आ जाएगा, है कि नहीं। और जब आप इसको अलग अलग करेंगे, जो कि हम डेसिमल का रूट हम जानते हैं कैसे निकालते हैं, मीन्स फिफ्टी सिक्स टू फाइव अलग कर लेंगे न्यूमरेटर को, और डिनोमिनेटर आपका तो हंड्रेड है ही अलग। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल कि ऊपर का जो आंसर होगा वो टू ट्वेंटी फाइव होगा अपान यहाँ हंड्रेड का कितना होता है, टेन होता है। अब डिवाइड करेंगे यदि तो हमारा वन डेसिमल प्लेस पे मिल जाएगा two point two point two five, sorry two point twenty two point five, sorry यहाँ पर होगा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। हम देखिए यहाँ पर टेन है ना, टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, एक डेसिमल प्लेस इधर आ जाएगा, तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आ गया। देखिए पहले यहाँ पर fifty thousand six hundred twenty five था, मतलब डेसिमल यहाँ पर, यहाँ पर है, इसमें कहाँ डेसिमल है, यदि नंबर में डेसिमल नहीं होता तो यहाँ पे होता है डेसिमल, यदि यहाँ पर है तो टू ट्वेंटी फाइव आ रहा है, मतलब कि इसमें डेसिमल कहाँ पर है, यहाँ पर है। जब डेसिमल दो प्लेस इधर आ गया लेफ्ट हैंड साइड में, तो यहाँ पर देखिए इसके आंसर में, मतलब स्क्वायर रूट जब इसका निकालेंगे तो ये एक प्लेस इधर आया, मतलब कि स्क्वायर रूट के अंदर यदि दो प्लेस पर यदि रिप्लेस होता है तो उसका जो आंसर आता है उसमें केवल एक प्लेस लेफ्ट में जाता है, ठीक है। इसका मतलब कि यहाँ पर फोर प्लेस में रिप्लेस हुआ है, वन टू थ्री फोर, तो स्क्वायर रूट जो आएगा वो आएगा दो प्लेस पीछे, मतलब टू पॉइंट टू फाइव आएगा इसका। तो यहाँ पर लिख सकते हैं इट इम्प्लाइज, अब इसमें डायरेक्ट करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है five point zero six two five, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं डायरेक्टली कि इसकी जो वैल्यू होगी वो होगी टू पॉइंट टू फाइव, मतलब फोर प्लेस पर यहाँ पर लिया है इसलिए हम टू पॉइंट टू फाइव दो प्लेस पर बना लेंगे। अब हमने इन दोनों की वैल्यू फाइंड कर लिया है, therefore we can add this two, so five hundred six point two five plus ये होगा five point zero six two five, और ऐड करेंगे तो मिलेगा आपको ये twenty two point five plus two point two five. तो ऐड कर लेते हैं, देखिए यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो जीरो बढ़ा लेंगे यहाँ पर, और फाइव में ऐड करेंगे तो फाइव मिलेगा, और फाइव टू सेवन हो जाएगा पॉइंट, और ये टू से ऐड करेंगे यहाँ मिलेगा फोर, और ये मिलेगा two, twenty four point seven five, and this is our answer. Okay, thank you so much for watching, bye.